गुड मारे बच्चों, दासीजीपी से कोच एवाँ नामदल क्लासेश में आप सभी का स्वाधत है दासीजीपी से कोच एवाँ नामदल क्लासेश में S.E.F.K क्लासेश पराराम कर दी गई है और हमारे पास बहुत अच्छा रिस्पॉंस आ रहा है और admission बहुत जादब होते जा रहा है, तो हम लगातार आपको viral video हम देते जा रहा है, इसमें आप हमारी quality, हमारी quality को देख सकते हैं, कि हम पढ़ाते कैसी हैं, वो आप देख सकते, observation के लिए, अगर आपको satisfaction मिले, तो आप registration करा लिए जेगा, ठीक है, मैं नामदेव सर हूँ, मै physics के लिए हमारे दिगज, एनिस गुप्ता सर्वी हैं, बाइलोंजी के लिए पार्टले सर हैं, मोदिलाल पार्टले को assistant professor है, technology के लिए हमने MP से एक teacher भुलाया हुआ, बहुत अच्छा, वो technology का इस प्रस्केट है, क्रिसी के लिए हमारे पार्टले सर जी, वो बहुत अच्छ पूरे इंडिया में है, लिके वाल हम नाम कमाने के लिए आपको इस बारत्तम कम face में, minimum face में, हम इस बार आपको online video provide करेंगे, ठीक है, तो बिटा ACM में इची जब आप ये भी लियांग रखेंगे, कि syllabus plus छोड़ा सा syllabus से हटके, ये दोनों आपको पढ़ना है, ठीक है, according to syllabus हम आपको पूरे पढ़ाएंगे, plus syllabus से related मैं आपको कोशन, क्योंकि हम नों मेरे बहुत हो खासकर 25-30 साल हो गया पढ़ाते हैं, अपने बुद्धी में ये भी पूरा बैठा हुआ है, कि कौन सा कोशन आता है, कौन सा कोशन नहीं आता है, तो आज मैं एक छोटा सा आपको sigma और pi bond के बारे में, जो हर एक्जाम में एक पुस्सान आना डल है, कि उसमें कितने sigma bond है और कितने pi bond है, वो मैं आपको एक circuit चिंस देने जा रहा हूँ, ठीक है, जैसे मान दो ये लिए, दो atoms, यदि दो atoms, एक एक electron का share करते हैं, तो एक ठो bond बनता है, cobalent bond, ठीक है, आपको य मैं, cobalent bond, इसा सही जी बन, ionic bond, उसके बाद रूपसा सही जी बन, hydrogen bond, metallic bond, मैं पूरे satire bond आपको पढ़ाने जाएंगा, आज मेरे topic है, sigma और pi को count करना, ये आपके एक कुस्सान, हर एक exam में, ACS में भी आता है, मैंने सिक्षा करेमी का पढ़ाया हुआ था, लेक्षा करेमी का आपको मैं 10 मिनट के अंदर, sigma और pi bond को calculate करना, बहुत easy method से सिखाने जा रहा है, तो पहले आप अपनी बुद्धी में ये लोग, अगर किसी दो atoms के बीच में एक bond बना हुआ है, तो उसको हमों sigma bond होती है, चिक्षा है, अगर दो atoms के बीच में एक bond बना है, तो उसका नाम है sigma bond, और अगर दो atoms के बीच में, ये bond इसले बनाते हैं, तो उसको अपना octet complete करते हैं, जैसे for example oxygen को अपको लेगो, oxygen के आउटार मुसमे 6 electron, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, अब वो दो दो को octet complete करना है, तो octet complete करने किनो यों क्या करेंगे, जो दो electron का share करेंगे, जब पहला electron का share करता है, तो वो sigma bond करनाता है, जब दूसरा bond को the bond बनाता है, वो करनाता है, pi bond, तो अब मैं आपको एक सोटकर ट्रिक सिखाने जा रहा हूं, कोई भी atoms के बीच में, अगर एक line आपको दिखाई दे, तो आप उसको देरा sigma bond, और अगर कोई भी 2 atoms के बीच में, double bond दिखाई दे, तो उसमें आप एक sigma बोलना और एक pi बोलना, अगर कोई भी 2 atoms के बीच में, triple bond दिखाई दे, एक sigma और दो pi bond बताना, clear, या अपने उद्धिवर सबसे पहले concept में यह ले लो बिटा, कि अगर एक line है, तो वो sigma, double line है, तो एक sigma, एक pi, triple line है, तो एक sigma और दो pi, ठीक है, कैसे bond बनता है, कैसे बनता है, वो मैं आपको दो-दो किंतिम ट्रिट से जिखा रहागा, तो सबसे पहले मैं hydrocarbon का बता रहागा, सुन न, hydrocarbon, ठीक है, सबसे पहले मैं hydrocarbon को ले लागा, हाई टोकारबर ठेका बिटा यह मैंने कोशन दिया CS 3 CS double bond CH फिर मैंने दिया CS 2 फिर मैंने दिया CS double bond CH तो मेरे सोटकर ट्रिस्ट देखना मैंने अभी आपको थोड़ दिर पहले यह सिखाया होगा था तो पाई को तो आप फटाक से तुरंत आंसर दो के पाई के संख्या इतनी है देखो मैं यहां मैंने मुंदी रखा हुआ है वहां तेट बाउंड है माला वहां एक सिखमा दो पाई को पहले आताउंड करो ना पाई की संख्या दो उसके बाद और ढूंडे सर यहां पे दीख रहा है दो बाउंड दीख रहा है उसमें से एक सिखमा और एक पाई है तो पाई एक को ले लो माला पाई यहां पे कितनी दो, और यहां पे कितनी कित, मतलब अपने को फटसे आंसार आज्यासर, पाई बॉइन की संच्छा की इतनी ठीक, क्लिर बीटा, पाई बॉइन की संच्छा 3, सिग्मा के लिए कैसे करना है, सारे हाइड्रोजन को गिनो, जितने हाइड्रोजन है, सब को फांट करो, 3, 3-4, 4-5, 5-2-7, 7-1-8 clear पीटा? सारे हाइडोजन को गिनो फिर से रिपीट करो 3, 3-4, 4-5, 5-2-7, 7-1-8 और जितने एक-एक लाइन है आप उनको गिनो 9, 10, 11, 12, 13 ये आपके 80 कुस्षन बन गया मतलब सर्जो कुस्षन हमको दिया गया है उसमें पाई बन की संख्या 3 और सिग्मा बन की संख्या 11 अभी और मैं प्रैक्टिस करा आद हम बेटा, सुनिये लगव यदि मान लो हमको बेंजीन ये पूछा जाता है बेंजीन हो गया ये बेंजीन सब में C-H, C-H, C-H रहता है सुमते जाना सब में C-H, C-H रखा हुआ है तो मैंने आपको shortcut चिक्स बताया double bond दिखा मतलब एक पाई आप मांगीन देना ठीक है वालब कितना दिखर है ये पाई ये पाई ये पाई पर सेंसार आगे हमारे पास 5 bond की संख्या कितनी? 3 5 bond की संख्या 3 और मैंने आपको दूसरा चिक्स क्या रताया है सारे hydrogen गिनो और सारे single bond गिनो तो देखो मैंने इंदा ना 1, 2, 3, 4, 5, 6 ये 6 मैंने गिन दिया 7, 8, 9, 10, 11, 12 मतलब इसमें सिग्मा पाउंड की संख्या कितनी है? 12 ठीका है? हर एक एक्जाम में नमबर आप सिग्मा बाउंड एंदर नमबर आप पाई बाउंड काउंड करने के लिए देटा है वो से लेबस में हो या ना हो वो फेमस कोशन है और मैं आपको बता रहा हूं सुदिएगा मैंने दिया CS3, CS2 फिर यहां पे मैंने दिया CH नीचे मैंने दिया CH C ट्रिपल बाउंड, C फिर यहां पे CH डबल बाउंड, CS2 अब आपको इसमें नमबर आप सिग्मा बाउंड एंदर नमबर आप पाई बाउंड काउंड करनी है पाई तो आपके लिए बहुत इजी हो गया है फट से देखना पाई कहां पे है सार यहां पे पाई लिट्र दिखाए दे रहा है सार यहां पे अपने को दोठो पाई दिखा दे रहा है बलग नमबर आप पाई बाउंड की संक्या कितनी होगे? तीन नमबर आप पाई बाउंड की संक्या होगे? कितनी तीन एक यहाँ पे आपको 2 पाइब दिखाई दे रहा है और मैंने आपको दूसरा क्या सब्सक्राश चिखाया था सिग्मा के यह सारे हईड्रोजन को count करो तो दखो मैं count करके चिखा रहा है तीन दो पांच, पांच और एक छे ठेक है, छे तीन नौ, नौ रें तस, दस दो बारा, आपने का लिए बारा, उसके बाद जितने सारे एक एक डंडी है, बांड है, अब उसको गिन देना, बारा, तेरा, चौधा, पंदरा, सोजा, सातरा, ठारा, उनिस, मतलब आपके पास सि करने जाए उस कोश्चन को आप जहां से सुनेगे, पाई बहुत इजी बेटा, यहां पे दो पाई बांड है, यहां पे एक पाई बांड है, नमबर आप पाई बांड के संके कितनी होगे तीन, सिग्मा के लिए मैंने आपको क्या ठीक सिखाया, सारे हाइड्डोजन गिनो, यह हाइड्डोजन गिन्तो, यह हाइड्डोकारवन का बता रहूंगा, फिर मेरा अगला वीडियो में, यह भी हाइड्डोकारवन का पाई रहे करूंगा, अगला वीडियो में कोई भी कंपाउंड, ओ तू में कितने सिग्मा कितने पाई, मैं अगला वीडियो में और सब्सक्राइब करूंगा। एक्जाम नहीं दे रहे हो, ठीक है, कोई क्लर्ग का एक्जाम तो है नहीं, या कुछ ये सिख्चा कर्मी वाला मतलब लेट्चर रख कर दे एक्जाम है नहीं, एक्जाम एक्जाम आई-एस लेबल ठीक है, और आई-एस लेबल का है, तो कुस्सन तो इतना इजी नहीं देगा, वो थोड़ा टपी कुस्सन देगा, अब सपोज ऐसा ये वाला बना दिया, जिसको देखके माथा खराब हो गया, आपका माथा खराब भी होगा, मैसे खांग जाओ चिक्क है, ऐसे ओसन में आप पाई को तो बहुत जल्दी बता दोगे, पाई को तो Dipal भी होगे, सब जहां डबल दिखे एक पाई, जहांws ट्रिपल दिखे apartment, लिसाएं थिक बता लिए को नहीं पाहीं माता हैं और यहांप कितने होरें एक करीड़न कोपारों किसंख्यां, आमने बता है कि लिए चाहें, अब बिटा सब के सब 2 ृद्डर्द ऑफ सब्सक्रों प्रोल सब 3 को तो आप मैं मान के चलो जीतनी भी पॉइंट है, उस सारे पॉइंट में कार्बन है, ठीक है, उस सारे पॉइंट में कार्बन है, मैं दो तरीका बताऊँगा, चाहो तो मेरा बाले यूज़ कर सकते हो, चाहो तो स्वाटकर चिक्स ही उसका सकते हो, या स्वाटकर भी बताऊँगा, लेकिन अभी मैंने आसा, चल उसके पास जितने bond में कमी पढ़ रहा वहां पे उतने hydrogen डालते जाना मतलब यहां पे कितने कम होगा एक और एक दो है मतलब आप यहां पे दो hydrogen डाल दो यहां पे आप आउन करो कितने हैं एक दो तीन मतलब एक hydrogen डाल दो ये एक जिक्स के बाद और ओर पाट चीज के बिला है ठीक है इसके अब है अब अब आप बना लोगे अगर आपने महां पर है ऑडूर्जन घंड इया है तक आप सिंगमा बनी बता लोगे देखो किनो नमबर आप सारे हैं पहले किल दो दो और एक तीन तौत सांट गुंद एक आट आठ दो दशब्द्र इस दस दश्यारा ज्यार आप एक बारा हो गया 12 और दो चौदा नमर आप एक फिर से दिए दो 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 एक तीन दो पांच फांच दो साथ एक आठ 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 दो दरस दस आरेक ग्यारा एक बारा तेरा चौदा चौदा आपना है डोजन की ना और सारे एक एक ग्वांट को घीमों चौदा 15 16 17 18 19 20 22 23 एक बढर थिर से दो तीन दो पांच चिका है दो पर एक तीन दो पांच 5 दो साथ 7 रिक आठ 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 दो दस दस आरेक ग्यारा ग्यारा इक 12 दो चौदा पनलब आढ़ डोजन की शरके चौदा फिर मैंगी नमर चौदा पंदरा शोला सत्रा थारा उन्हार ठीक है। और मेरा विटा ये एक नीचर है, जिस अनों कभूख मैं दो किसा पढ़ाता हूं ऑनकी घंगही और को सक्षान के सीच मेर हउ स्कूberries करें और उसके पास अंसा राजा है तब आप condition select हो जाओगे क्योंकि वहां पे तिन घ्रंटे में आपको इदिने सारे कोशन है अगर आप पूरे लंबा चौड़ा लिखते बैठे रहे तो आप तो बहुत पीछ निकल जाओगे तो अब इसी का मैं आपको सरकुर्टिक्स आपको ब्रेंद में डालना हूँ है यदि आपने को कोशन दिया गया ऐसा मैं एक ट्राइंगल वाला दे देता हूँ है को भी नमबर आफ 5 bond 1Ooh 2 सब्सक्रार खाओँ यहां पर तीन bond है मतलब एक Two tentar है यहां पर 1 हें तीन ंहीं आ और वह हाई डूजन भठने की भी कोई आप सकता नहीं है। हम कतकाल गिन के दिखाते हैं। 2 2 1 3 3 4 4 5 5 6 5 6 तो किया है। फिर से रिपीट मैं हाई डूजन को गिलना हूं। 2 2 1 3 3 4 4 5 5 और एख 6। 6 डूजन मैंने गिन दिया और सारे बॉंड को गिन तो बिटा। अच्छा है, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, क्लिया है, छे मैंने हाइड्रोजन की नाब था, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, मतलब अपने को सिग्मा मॉंड की संख्या हो गई, कितनी ग्यारा, ठीक है बिटा, तो ये मैंने आपको सौटकर ट्रिक्स, में भी, क्योंकि आप ECF वाले हो, मैंने गोजा हमको बहुत अतुभा है बेटा, जैसे माल आपको ऐसा थोड़ी पुछा जाएगा, ओटू में कितने सिग्मा और कितने पाई मॉंड है, ये पीटी लेबल के कोस्टन है, उतको हम ऐसे सॉल्ट कर देते हैं, ओक्सीजन की वैले में कितने सिग्मा कितने पाई मॉंड है, ठीक है, तो मैं आपको भी पता होगा, नाइट वजर की वैलेंसी थीन होती है, तो आप इसको करो कि जितनी वैलेंसी उतनी वाल की जाती है, जितनी वैलेंसी उतनी वाल की जाती है, तो आपको पता चाहिए सिग्मा और कितनी होग सब नहीं पूछा जाता है यह सब नहीं पूछा जाता है सबसक्षा हिड्रोकार्बन को बनाते देगा और बोलेगा सिक्मा और कितने पाइवान होगा घ्रला करτεगा मैं अभी कर्टिनिव आपको वीडियो बाइड़ करूंगा आप हमारी क्वाइटी हमारी टीम की क्वालीटी देख लिजे और क्वालीटी देखने के बाद अब करका